जब भी ज़रूरत पड़ी अपना सब कुछ तन, मन, धन और यहां तक की जान भी इस देश के लिए कुर्बान है जब I.A.T. से पढ़के निकला था, I.A.T. खड़तपूर देश का बहुत बड़ा इंस्टिटूट माना जाता है मेरे नंबर बहुत अच्छे थे, मैं चाहता तो विदेश जा सकता था, मेरी क्लास में बहुत सारे लोग विदेश चले गए लेकिन मैं देश में रुका था, क्योंकि मैं चाहता था, मैं समझता था कि इस देश को अगर ठीक करना है, तो हमी को ठीक करना है कई लोगों कर यह मानना था कि हमारे देश में तो यह कमी है, हमारे देश में तो वह कमी है कोई यूएस से चला गया, कोई कहीं चला गया लेकिन मैं चाहता, मैं भी जा सipता था, मैं नहीं गया उसके अदिंगम टैक्स कमिशनर की लौकरी छोड़े ब्रश्टाचार के खिलाफ आंदूलन में हिस्सा लेने के लिए इस देश के सबसे बड़े ब्रश्टाचार के खिलाफ आंदूलन में हिस्सा लिया क्या कोई आतंकवादी करता है कि देश के बहुत बड़े बड़े बहुत शक्तिशाली लोगों के भ्रष्टाचार को मैंने उजागर किया जिसका काफी खाम्याजा भुगतना पड़ा मुझे कितने केस हुए मेरे उपकर कभी आतंकवादी यह सब करता है मैं डायबिटीज का मरीज हूँ डायबिटीज का मरीज अगर तीन-चार घंटे इंसुलिन लेता हूँ दिन में चार बार इंसुलिन लेता हूँ अगर डायबिटीज का मरीज तीन-चार घंटे कुछ ना खाए और इंसुलिन पर है तो वो कॉलाप्स कर जाता है उसकी शुगर बहुत डाउन हो जाती है उसकी जिन मौत उसकी मौत हो जाती है ऐसे में दो बार मैंने देश के ब्रश्टाचारियों के खिलाफ अंशन किया एक बार पंदरा दिन का अंशन किया एक बार दस दिन का अंशन किया सभी डॉक्टरों ने कहा था कि एजरीवाद 24 घंटे से जादा जिन्दा नहीं रहेगा देश के लिए अपनी जान कुरवान की मैंने जान कुर जान तक दाउं पे लगाई मैंने और पिछले पांच साल के अंदर इन सब लोगों ने मिलके मुझे प्रताड़ना देने में कोई कसर नहीं छोड़ी मेरे घर पे रेड़ कराई मेरे ऑफिस में रेड़ कराई मेरे तो मेरे माबाप मेरा इंतिजार कर रहे थे मेरे माबाप मेरे साथ रहते हैं तो और शाम को जाके थोड़ी दिर उन से बैठके पूरे दिन की बात करता हूं उनको बहुत दुख हो रहा था, उनका यही क्या ना था कि उनका बेटा कटर देश भकते हैं, उनका बेटा आतंकवादी नहीं है, मैंने पिछले पांच साल में दिल्ली वालों का बेटा बनके, उनके परिवार की जिम्मेदारी उठाने की कोशिश किये, आज मैं यह निरने दिल्ली के लोगों के उपर छोड़ता हूँ, कि वो मुझे बेटा मानते हैं, मुझे अपना भाई मानते हैं, कि वो मुझे आतंकवादी मानते हैं,